नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में HMD Crest Max vs Poco X6 Neo 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Crest Max में 6.45 इंच जबकी X6 Neo 5G में 6.34 इंच की लेंख मिलती है जो की Crest Max से कम है विट की बात करें तो Crest Max में 3.01 इंच जबकी X6 Neo 5G में 2.95 इंच की विट मिलती है जो की Crest Max से कम है बात करें थिकनेस की तो Crest Max में 0.33 इंच जबकी X6 Neo 5G में 0.3 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Crest Max में 205 ग्राम्स जबकी X6 Neo 5G में 175 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है चलिए अब हम दिस्पले की तुलना करते हैं डिस्पले टाइप की बात करें तो Crest Max में OLED जबकी X6 Neo 5G में AMOLED की दिस्पले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो नौ मिलता है बात करें डिस्पले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.67 इंचेस मिलती है डिस्पले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 108 शूम्य एक्स 2400PX FHD प्लस मिलता है स्क्रीन तो बोडी रेशियो रेशियो रेश्प माक्स में 85.78 प्रतिशत जबकी X6 Neo 5G में 88.95 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइडेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही 395 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानी विशेश्टाई की जो की मॉबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो Crest Max में 3 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है और X6 Neo 5G की बात करें तो इसमें 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Crest Max में 7 different type के features मिल जाते हैं और X6 Neo 5G की बात करें तो उसमें 15 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Crest Max में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 2 different features मिलते हैं और X6 Neo 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आए अब बात करते हैं hardware के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं। GPU की बात करें तो, Crest Max में Mali G57 MP4 जबकी X6 Neo 5G में Mali G57 MC2 मिलता है। चिप सेट की बात करें तो, Crest Max में Unisoc T760 और X6 Neo 5G में MediaTek Dimensity 6080 मिलता है। बात करें RAM की तो, Crest Max में 8GB की RAM मिलती है जबकी X6 Neo 5G में 2 options देखने को मिलता है। जिसमें 8GB 12GB RAM मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, Crest Max में 256GB की storage मिलती है जबकी X6 Neo 5G में 2 विकलक देखने को मिलता है। जिसमें 126GB 256GB स्टोरेज मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Crest Max में अप्टू 256GB जबकी X6 Neo 5G में अप्टू 1TB है Operating System की बात करें तो Crest Max में Android V14 जबकी X6 Neo 5G में Android V13 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों पोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है Colors की बात करें तो Crest Max में 1 Colors जबकी X6 Neo 5G में 3 Colors ओप्शन मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Crest Max में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 16,499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें X6 Neo 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 14,999 रूपीज 12 GB RAM 256 GB Storage के साथ 17,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजल गॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो HMD Crest Max में 6 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Poco X6 Neo 5G की तो उसमें 8 फायदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में X6 Neo 5G आगे है प्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्रेयर दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृप्याई से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले